Hello friends, Satish Tiwary here from Ethical Hacking Tuition Center Jaipur and you guys are watching my YouTube channel slashroot.in। तो आपने देखा था कि जैसे पिछले वीडियो में आपने देखा मैंने क्या कॉन्फ़िगर किया, वेब सर्वर कॉन्फ़िगरेशन मैंने बताया था और मैंने आपको बोला था कि मैं इस वीडियो में यानी नेक्स्ट वीडियो में उसी वेब सर्वर की उसी वेबसाइट की क्या कराऊंगा, सिक्योरिटी कराऊंगा। तो हमारी जो वेबसाइट है वो कहाँ पे बनी हुई है, इस मशीन पे बनी हुई है वेब सर्वर। और किस फोल्डर में है आप देख सकते हो, इस फोल्डर में पी डब्ल्यू डी से हमने देखा था where W W H T M L. File का नाम क्या है, वेब पेज का नाम क्या है, index dot H T M L. अब इसी फोल्डर की इस फाइल की हमें सिक्योरिटी करनी है ताकि कोई इसको विदाउट यूज़र नेम और पासवर्ड ना देख सके। अभी आप देख सकते हो अभी क्या होता है, जब आप इस साइट खोलोगे आईपी एड्रेस डालोगे लाइनक्स मशीन का 192.168.43.136, जो कि आईपी एड्रेस है लाइनक्स मशीन का, तो आपको ये वेब सर्वर खुल जाएगा यानी दिख जाएगा, ठीक है। तो अभी आपको देख रहे हो कि इस लाइनक्स मशीन का जो आईपी एड्रेस है ये डालने में किसी भी ब्राउज़र में, विंडोज़ में या किसी भी मोबाइल में जाकर आप टाइप करोगे तो आपका जो वेबसाइट खुल जा रहा है, यानी कोई Authentication नहीं मांग रहा। अभी तक कोई Authentication नहीं था, अब इसमें Authentication डालने वाले हैं हम। Authentication के लिए क्या करेंगे, तो पहला कॉन्फ़िगरेशन वाला वीडियो देख लेना। अब इसका Authentication करने जा रहे हैं। हमारे इस सिस्टम पे वेबसाइट रनिंग है, वेब सर्वर रनिंग है, जो आपने देख लिया। अब इसकी सिक्योरिटी करेंगे। इसकी सिक्योरिटी के लिए हमें जाना पड़ेगा अपाचे के कॉन्फ़िगरेशन फाइल में। और अपाचे का कॉन्फ़िगरेशन फाइल कौन सा होता है, ये है H T T P D conf, H T T P D dot conf. इस फाइल में जाएंगे और सबसे लास्ट लाइन में चले जाएंगे, ठीक है। तो आपको सबसे लास्ट लाइन में चले जाना, डायरेक्ट एरो की का यूज़ करो और फाइल का सबसे लास्ट लाइन में चले जाओ। दो चीज़ें याद रखनी है, आपका वेबसाइट का फोल्डर कौन सा है जहाँ पे आपका वेबसाइट रखा हुआ है। दूसरी चीज़, आपका वेब पेज जो होम पेज है वो कौन सा है, index dot H T M L. Folder कौन सा है, where W W H T M L. आपके वेब सर्वर का आईपी एड्रेस क्या है, 192.168.43.136। ये तीन चीज़ याद रखोगे, इसको हमें मेंशन करना होगा। तो मैं अभी तीनों चीज़ें मेंशन करूंगा। तो सबसे पहले जो भी कोडिंग करोगे तो यहाँ पे लिखना होगा वर्चुअल होस्ट लिख देते हैं हम लोग यहाँ पे, और अपने सर्वर का आईपी एड्रेस 192.168.43.136, जिस आईपी पे आप होस्ट कर रहे हो। और इसका पोर्ट नंबर क्या होता है, 80। आप सबको पता है कि वेब सर्वर का पोर्ट नंबर क्या होता है, 80। अब यहाँ पे हम लोग इसको क्लोज कर देंगे, वर्चुअल होस्ट को क्लोज कर देंगे। इसमें ध्यान ये रखना होगा कि वर्चुअल का भी कैपिटल, होस्ट का एच कैपिटल, ठीक है। इस तरह से ये सब रहेगा। आपको कैपिटल स्मॉल का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है क्योंकि लाइनक्स जो होता है ना वो केस सेंसिटिव होता है। जब मैं बोलता हूँ केस सेंसिटिव मतलब इसको आप कोई भी चेंजेस करोगे तो उसको दिखना चाहिए।
अगर आप एक्चुअल नहीं लिखते हो, स्मॉल की जगह कैपिटल या कैपिटल की जगह स्मॉल कर देते हो तो वो प्रॉब्लम करेगा, ठीक है। क्योंकि केस सेंसिटिव में मैं समझ रहा हूँ आपको जहाँ कैपिटल की जरूरत है वहाँ कैपिटल देना पड़ेगा, जहाँ स्मॉल की जरूरत है वहाँ स्मॉल देना पड़ेगा, अदरवाइज ये एरर हो जाएगा, सिंटैक्स एरर में आ जाएगा। तो किसी भी तरह का सिंटैक्स एरर हमें नहीं चाहिए, तो हम ऐसा करेंगे। अब ये हो गया हमारा वर्चुअल होस्ट, हमने आईपी एड्रेस बता दिया। दूसरा मैंने क्या बताया था, आपको फोल्डर बताना पड़ेगा कि किस फोल्डर में है। तो फोल्डर को बताने के लिए कोड है डॉक्यूमेंट रूट। फोल्डर कौन सा है, where W W S T M L, ठीक है। तीसरी चीज़ क्या बताई थी, आपको बताना पड़ेगा कि आपका कौन सा वेब पेज का नाम क्या है, जो वेब पेज हमारा उसका क्या नाम है, तो index dot H T M L है। तो उसके लिए करेंगे डायरेक्टरी इंडेक्स, पेज का नाम है index dot H T M L. अगर पी एच पी रहता तो index dot P H P या कोई भी पी एच पी फाइल का नाम दे देते हैं, ठीक है। बस ये करके आपका कंट्रोल एक्स कर देंगे, सेव कर देंगे, वाई फॉर यस, इंटर मार देंगे, हमारा ये सेव हो चुका है। सेव तो हो गया, लेकिन हम चेक करेंगे कोई सिंटैक्स एरर तो नहीं है, तो H T T P D hyphen T करेंगे। H T T P D hyphen T करके हम क्यों कमांड चलाते हैं, हम सिर्फ सिंटैक्स एरर की कोई कॉमा कोई ब्रैकेट कुछ छूट तो नहीं गया। तो हम क्या देखते हैं कि सिंटैक्स ओके, नीचे देखो सिंटैक्स ओके आ रहा है। सिंटैक्स ओके मतलब कोई भी कॉमा कोई भी ब्रैकेट कुछ भी मिसिंग नहीं है, सब कुछ ओके है। तो चलिए हमारा सब कुछ मिसिंग है, सब कुछ ओके है, तो सर्विस रिस्टार्ट कर देते हैं। Service H T T P D restart. तो यहाँ तक जो भी चेंजेस थे सब सेव हो गए। जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो हमारा किस पे होगा, नेक्स्ट स्टेप हमारा जाएगा लाइनक्स पे ही जाएगा, बट उसमें हम Authentication करना सीखेंगे। इसी कॉन्फ़िगरेशन फाइल में जाकर कुछ और ऐड करना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन फाइल, आप इसको चाहे नैनो से खोलो या वीम से खोलो, दोनों एडिटर हैं, तो मैं इसको वीम से खोल लेता हूँ और चले जाओ फाइल के लास्ट में जहाँ पे हमने ऐड किया था वहीं पे हम कुछ लाइन और ऐड करेंगे, छः लाइन का ऐड करना और, जिसमें हम ये डायरेक्टरी के बारे में बताएंगे कि इस डायरेक्टरी को हम सिक्योरिटी देने जा रहे हैं, जो वेर डब्ल्यू डब्ल्यू एस टी एम है इसको हम सिक्योरिटी देने जा रहे हैं, और इसके अंदर जो फाइल है यानी जो वेब पेज है उसको भी सिक्योरिटी देने जा रहे हैं। उसको सिक्योरिटी कैसे देंगे, एक यूजर के थ्रू देंगे। तो वो डायग्राम में मैं बता दूंगा आपको यहाँ पे, जैसे ये फोल्डर है ना वेर डब्ल्यू डब्ल्यू एस टी एम इसकी हम सिक्योरिटी देंगे, ठीक है। अच्छा, इसकी सिक्योरिटी यानी इसको कौन एक्सेस कर पाएगा, एक यूजर एक्सेस कर पाएगा। उस यूजर का नाम कुछ देते हैं, सपोज करो उस यूजर का नाम देते हैं लाइनक्स tiwary, ठीक है। तो लाइनक्स tiwary नाम का एक यूजर ही इसको एक्सेस कर पाएगा, और जो इस यूजर का पासवर्ड होगा वही इसको इस साइट को खोलने के लिए आपको डालना पड़ेगा। ये काम हम करने वाले हैं, इसी का मैं सेटअप करने जा रहा हूँ। चलो आ गया लगभग लास्ट लाइन हमारा।
ठीक है, आ गया लास्ट लाइन। इंसर्ट मोड में गया मैं, आई प्रेस करके, और यहाँ पे मैं काम करूँगा वेबसाइट का कॉन्फ़िगरेशन। तो डायरेक्टरी की सिक्योरिटी करनी है where W W H T M L. तो पहले लिखेंगे डायरेक्टरी, ठीक है, क्या लिखेंगे, डायरेक्टरी फोल्डर को बोलते हैं। किस फोल्डर में हमारा कंटेंट है, where W W H T M L, ठीक है, where W W H T M L. तो हमने ये डायरेक्टरी बता दिया, हम इस डायरेक्टरी सिक्योरिटी करने वाले हैं, ब्रैकेट को हमने क्लोज कर दिया। अच्छा, डायरेक्टरी को भी नीचे क्लोज कर देते हैं, ठीक है। अब जो कोडिंग होगा इसी दोनों डायरेक्टरी के बीच, क्योंकि हम इसी डायरेक्टरी की सिक्योरिटी करने वाले थे और ये दोनों डायरेक्टरी के बीच में सारा कोडिंग होगा। तो यहाँ पर आकर इंटर करते हैं, प्रेस करते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट लाइन लिखेंगे, ये क्या होगा, Authentication टाइप बताना होगा हमें। तो ऑथ टाइप, ऑथ टाइप मतलब Authentication टाइप कैसा, बेसिक Authentication हम करने जा रहे हैं, बेसिक। नेक्स्ट जो होगा वो होगा ऑथराइजेशन नेम, ठीक है, ऑथ नेम ये कैसा होगा, तो ऑथराइज यूजर्स ओनली, यानी कोई कौन कर सकता है, जिस भी यूजर का नाम हो ऑथराइज यूजर में वही कर सकता है। तो हम यहाँ लिखेंगे ऑथराइज यूजर्स ओनली, ठीक है। अब ऑथ नेम के बाद होगा ऑथ यूजर फाइल, यानी ऑथ यूजर फाइल मतलब वो फाइल जहां पे यूजर का Authentication के लिए पासवर्ड रखा होगा, ठीक है, या पासवर्ड सेव होगा या स्टोर्ड होगा। तो वो पाथ क्या होगा, E T C H T T P D auth pass, ये फाइल है, ठीक है, slash E T C slash H T T P D slash auth pass. ये क्या है, ये एक फाइल है ऑथ पास जो E T C H T T P D folder के अंदर है, और इसी फाइल के अंदर क्या स्टोर होगा, जो हमने बताया ना लाइनक्स tiwary यूजर को हम ऑथेंटिकेट करेंगे, तो ये लाइनक्स tiwary यूजर का जो पासवर्ड होगा वो यहीं पर सेव होगा वेबसाइट के लिए, ठीक है। और इसी पासवर्ड को यूज करके कोई भी यूजर वेबसाइट को एक्सेस कर सकता है, ठीक है। अब नेक्स्ट होगा भाई यूजर कौन सा है, क्या चाहिए होगा, तो रिक्वायर लॉगिन के लिए क्या चाहिए होगा, क्या रिक्वायरमेंट होगी, यूजर की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। अच्छा, किस यूजर को हम अलाउ कर रहे हैं, लाइनक्स tiwary यूजर, यूजर का नाम दे दोगे यहाँ पे, जो भी आपका यूजर होगा आप उस यूजर का नाम दे दोगे। मेरे सिस्टम में मैं लाइनक्स tiwary नाम से ही आप लॉगिन कर सकते हो। इस वेबसाइट को खोलने के लिए मैंने ऐसा सेटिंग कर दिया। अब मैं इसको सेव कर दूंगा, हमारा जब चेंजेज हो गया तो हम इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद क्या होगा, हम सिंटेक्स चेक करेंगे। सबसे पहला काम ये होता है सिंटेक्स चेक करना, H T T P D hyphen T, कोई कॉमा वगैरह नहीं छूट गया ना, तो अभी लास्ट में क्या देखते हैं, सिंटेक्स ओके, मतलब अभी कोई एरर नहीं है, सिंटेक्स में कोई एरर नहीं, कोई कॉमा नहीं, मिस्टेक नहीं, कोई कैपिटल लेटर स्मॉल लेटर का कोई मिस्टेक नहीं, सब कुछ ओके है। जब सब कुछ ओके है तो चलो जो हमने ऊपर में डिफाइन किया है कि हमारा जो ऑथ यूजर फाइल कौन सा होगा, E T C H T T P D auth pass, और यूजर कौन सा होगा, लाइनक्स tiwary। तो इस चीज़ को हम करते हैं, पासवर्ड देंगे। सबसे पहले यूजर क्रिएट कर लेते हैं, user add Linux Tiwari, Linux Tiwari नाम का एक यूजर का ऐड कर लेते हैं सिस्टम में। अब उस यूजर को पासवर्ड देते हैं किसके लिए, वेब सर्वर के लिए। तो उसके लिए क्या करना होता है, S T pass W D hyphen C, C for create, किसके लिए, इट किस फोल्डर में क्या पाथ होगा, S T C H T T P D auth pass, ठीक है, E T C slash H T T P D slash auth pass, जो कि मेंशन है, आप देख सकते हो ऑथ यूजर फाइल में जो अभी हमने कोड लिखा उसमें यही मेंशन है, E T C H T T P D auth pass। तो हम यही पाथ दे देंगे, भाई इसी पाथ में पासवर्ड को स्टोर करो। किस यूजर के लिए, यूजर का नाम है लाइनक्स tiwary, और ये हो गया। ये मांग रहा पासवर्ड, कुछ भी दे दो पासवर्ड, 1 2 3 4 5 6 दे दिया हमने, 1 2 3 4 5 6 दे दिया हमने, तो ये हो गया, ये सब कुछ हो गया, सारी सिक्योरिटी हो गई। तो एक बार सर्विस रिस्टार्ट कर देंगे, service H T T P D restart, service H T T P D restart. अब चलते हैं वेबसाइट को खोलते हैं। अब खोलेंगे तो क्या मांगेगा, यूज़र नेम और पासवर्ड मांगेगा, और यूज़र नेम पासवर्ड कौन सा है, इसका देना पड़ेगा हमें, ठीक है। ये यूज़र नेम पासवर्ड लाइनक्स tiwary का, नहीं दोगे तो नहीं काम करेगा। हम्म, तो चलो चेक करते हैं जरा। अब इसी आईपी एड्रेस को वापस खोलते हैं। पहले खोले थे तो नहीं मांगा था user name password, direct site खुल गई थी। अब वापस डालते हैं तो क्या मांग रहा है, यूज़र नेम एंड पासवर्ड मांग रहा है। देखो यही आईपी एड्रेस डाला हमने लाइनक्स का, तो क्या मांग रहा है, यूज़र नेम एंड पासवर्ड, यानी अब डायरेक्ट आप इसमें लॉगिन नहीं कर सकते, आपको यूज़र नेम एंड पासवर्ड देना पड़ेगा। तो चलो यूज़र नेम और पासवर्ड दे देते हैं हम लोग, ठीक है। तो यूज़र नेम क्या है इसका, लाइनक्स tiwary, लाइनक्स tiwary, और पासवर्ड क्या है, 1 2 3 4 5 6, जो पासवर्ड था पासवर्ड दिया। तो देखो इस वेबसाइट खुल गया हमारा। तो जैसे ही हमने सही यूज़र नेम पासवर्ड दिया ये वेबसाइट खुल गया। लेकिन अब आप क्या चाहिए होगा, वेबसाइट को खोलने के लिए क्या मांग रहा है, यूज़र नेम एंड पासवर्ड मांग रहा है। तो ये प्रोटेक्टेड हो गया एक यूज़र नेम एंड पासवर्ड से। अब कोई भी साइट को नहीं खोल सकता, वही खोल सकता है जिसको यूज़र नेम और पासवर्ड पता होगा। तो आप इस तरह से अपने वेब सर्वर की, अपने वेबसाइट की Authentication कर सकते हैं। अगर आपका खुद का डेडिकेटेड सर्वर है, आप चाहते हैं Authentication बेस्ड लॉगिन, आप ऐसा करा सकते हैं। अगर आप चाहते हैं मल्टीपल यूज़र्स को अलाउ करना तो आप मल्टीपल यूज़र्स को अलाउ कर सकते हैं। यानी जिस जिस यूज़र का नाम यहाँ पे होगा ठीक है। और जहाँ पे रिक्वायर यूजर में जिस जिस यूजर का नाम दोगे स्पेस देता है, जैसे linuxtiwary space Satish space tiwary space, ठीक है, hacker स्पेस एक्स वाई जेड, जिसका जिसका नाम दोगे वो वो यूजर से आप लॉगिन कर सकते हो। और सारे यूजर का डेटाबेस इस तरह से क्रिएट करना पड़ेगा S T pass W D command use करके। तो ये था हमारा आज का लैब जिसमें हमने सीखा वेब सर्वर ऑथेंटिकेशन यानी अपाचे का ऑथेंटिकेशन कैसे करते हैं, user name password. Next video में हम लोग क्या सीखेंगे, इसी वेबसाइट पर को जो यूजर नेम पासवर्ड मांग रहा था इसी यूजर नेम पासवर्ड को हैक करना सीखेंगे, ठीक है। तो देखते रहिए वीडियो और पसंद आए तो ज़रूर लाइक एंड कमेंट कीजिएगा, ठीक है।